एक record तो एक्चुअली बताना रह गया था, जब सेकेंड डे का कलेक्शन मैंने टाइगर का बताया। बताना ज़रूरी है भाई, मैं आपको ये बता दूं कि Tiger3 का जो मंडे का record हुआ है ना, मंडे हाँ, जो सेकेंड डे था, वो हाईएस्ट ग्रॉसर बॉलीवुड की फिल्म बनी है हिंदी में आज तक। मंडे को किसी भी फिल्म ने आ, जो कल का कलेक्शन आया है 58 करोड़ या 57 करोड़, 58 करोड़ आया था। भारत में आज तक किसी ने भी मंडे के दिन 58 करोड़ का बिजनेस नहीं किया, चाहे इससे पहले भी हॉलीडे आए होंगे। जो लोग अब भौंकेंगे कुछ जो हेटर्स है वो, अरे हॉलीडे था भाई, मैं आपको बता दूं कि हॉलीडे वैसे देखा जाए तो नहीं भी था। दिवाली का दिन आज है, कल है, संडे को था, कल नहीं था। तो भाई जो लोगों ने लिया होगा हॉलीडे ठीक है, अब वैसे देखा जाए तो दिवाली का हॉलीडे दे देते हैं वो, पर आज तक इससे पहले भी मंडेज को हॉलीडे आए हैं, फिल्में Release हुई है, 58 करोड़ किसी ने नहीं कमाया, तो भाई वो उसको भी record ही बोला जाता है, और record बोला नहीं जाता, एक्चुअली record क्रिएट हो चुका है। सो यस दोस्तों, जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि ये एक बहुत बड़ी खबर है। हालांकि जब डे टू का कलेक्शन आया था, मैं वो चेक करना रह गया था मेरा कि हाँ वो सच में है 58 करोड़ आज तक किसी ने भी मंडे के दिन नहीं कमाया। सो भाई अब ये जो कुछ लोग जल रहे हैं उनको थोड़ा बहुत तो आंसर मिल ही गया होगा, जो Tiger3 पे जलते हैं उनको बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि अगर सच में इतनी ख़राब इसके रिव्यूज़ कुछ लोगों ने दिए भी होंगे। देखो, I don't care about spy universe, okay. मैं बॉलीवुड को लेके ऑनेस्टली बोलूँगा, मैं YRF से कोई भी एक्सपेक्टेशन नहीं रखता। उनको मैं तीस पैंतीस साल से, तीस पैंतीस छोड़ो भाई, मैं इतना बड़ा नहीं हूँ, बीस पच्चीस साल से मैं उनको जानता हूँ। मैं ऑनेस्टली बोल रहा हूँ, उनसे कभी भी आप ये एक्सपेक्ट मत करो कि वो भारत देश को अच्छा दिखाएंगे। नहीं नहीं, जो सच है, यहाँ पे एक्टर कोई भी हो, आप सिर्फ एक्टर को जो ब्लेम कर रहे हो ना, राइटर को ब्लेम करो ना, इतना है तो डायरेक्टर को करो। पठान की भी स्टोरी में बहुत कुछ प्रॉब्लमेटिक था उस एंगल से, टाइगर में भी था। मैं कहाँ हाइड कर रहा हूँ, मैं कहाँ कुछ छुपा रहा हूँ। बात स्टारडम की है, बात है कलेक्शन की। स्टोरी कैसी है कैसी नहीं, यहाँ पे वो सवाल ही नहीं आता है। बॉलीवुड की हालत ये YRF टाइप के प्रोडक्शन है हाउसेस की वजह से यही हुई है अब कि मूवी आएगी तो आइदर वो ब्लॉकबस्टर जाएगी या फिर डिज़ास्टर जाएगी। अब वो हीट, सेमी हीट, एवरेज वो होना कहाँ रह गया। बॉलीवुड लगभग कुछ मामलों में इसी चीज़ों की वजह से ख़त्म भी हुआ है, क्योंकि बहुत से एक्टर्स हैं जो चल ही नहीं रहे और बड़े-बड़े डायरेक्टर्स भी फ्लॉप जा रहे, और सच में हुआ है। और ये इसके वजह से होता है कि जो बड़े स्टार्स रहते हैं ना, उनका हाइप अच्छा है, वो इसमें हो जाते हैं पास, सिर्फ पास नहीं हो जाते, वो तगड़ा कर लेते। लेकिन जो ये यंग जनरेशन वाले मान के चलो या फिर कोई दूसरे वाला एक्टर जो यहाँ पे डेब्यू करना चाहते हैं, इनकी वाट लग गई है। तो भाई होता क्या है, लोगों का गुस्सा बड़े मूवीज़ पे नहीं निकलता है, बाकी बॉलीवुड पे निकलता है। जहाँ पे निकलना चाहिए वहाँ पे नहीं निकलता, क्योंकि स्टारडम वहाँ पे चलता है। तो भाई बात ये है कि जो भी रिव्यूज़ ख़राब वगैरह भी दिए थे तो क्या कोई असर पड़ा? आई I mean mean, अगर पड़ता तो जो 45 करोड़ डे वन था, दूसरा दिन भी 35 जाना चाहिए था, 40 जाना चाहिए था, 58 करोड़ गया। मतलब लोगों को स्टोरी नहीं, किसको देखना है, ऑब्वियसली भाई को। तो बात को समझो रे, ये फैक्ट है। और आप अगर ये बोलोगे कि भाई स्पाई यूनिवर्स है तो मैं क्या एक्सपेक्ट करूँ इनसे? इन लोगों को आईएसआई यूनिवर्स भी बोल सकते हो आप। मुझे तो एक और एक डर है, पता है, मैं फैक्ट बोल रहा हूँ कि ये लोगों के जो राइटर है ना adityachopra, वो टाइगर वर्सेस पठान जो बना रहा है ना, मुझे उसमें ऐसा डर है, डर नहीं मुझे पता है ये शायद क्या दिखाएगा, क्योंकि इसको आदत है ना पाकिस्तान आईएसआई को अच्छा दिखाना, तो ये शायद दिखा देगा कि टाइगर और पठान जो है दोनों, ये दोनों रॉ के एजेंट तो है, लेकिन वो गद्दार निकलेंगे। और शायद आईएसआई वाली जो आंटी है ना दोनों, वो दीपिका और कैटरीना, दोनों को मार डालेगी और बोलेगी कि, और ये अमन क्रिएट हो गया, ये टाइप का कुछ। वो adityachopra भाई कुछ भी दिखा सकता है, वो दिखा देगा, क्या पता भाई होने को कुछ भी हो सकता है। वो यूनिवर्स ही अगर वो इस टाइप का दिखाना चाहता होगा तो भाई भरोसा नहीं है ना उसका। <laughs> तो भाई आप वो एक्सपेक्टेशन स्टोरी वाइज करो ही मत। मैं पहले भी बोला हूँ कि स्टोरी को आप पर्सनली लो ही मत, क्योंकि YRF को कोई भी सीरियस लेता नहीं है। ओके, इनके स्टोरीज वोरीज पे मत जाओ, ये स्टारडम पे जाओ कि स्टारडम भाई चल रहा है इसलिए ये कलेक्शंस अच्छे खासे आ रहे हैं, अच्छे खासे नहीं, record ब्रेकिंग हुआ है collection, which is quite good. बेटा <laughs> एक ही बात कहूँगा, स्टारडम बोलता है अरे भाई, उसका स्टारडम है वो हाई लेवल का, वही बोलता है। वरना भाई कोई भी, भाई सीरियसली बोल रहा हूँ, दूसरा कोई भी एक्टर होता I don't think कि आ, इत-, कुछ निगेटिविटी फैलाने के बाद इतनी ज़्यादा कुछ फैंस के लिए पर्टिकुलर एक्टर के, तो भाई इतनी नहीं जाती मूवी। फिर भी वो 58 करोड़ गई और हाईएस्ट ग्रॉसर हिंदी बनी, ये एक record है। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। Take care.